जॉला मुखी के साथ लगते गाउं अंब उचाड की 90 वर्षिय बुजर्ग रुकमनी देवी ने इस कुरोना जंग में जीत हासिल की है और परिजनों ने इसमें उनका पूरा साथ दिया रुकमनी देवी ने बताया कि वे इस समय बिलकुल स्वस्थ हैं और अपनी दिंचर्य का कारे स्वयम कर रही है जॉला मुखी के आंब की 90 वर्षिय बुजर्ग महिला रुकमनी देवी ने कुरोना को मात दी है उन्होंने बताया कि उन्हें बुखायर हो गया था और उनके परिजनों ने समझदारी से काम लेते हुए उनकी देखभाल की और नियमित दवाई का स कारी का मिउला रही तब लेते हुएड३र में थेक हुए इचो अश्य किई कनन में मैं क्याista कम ने को ने मैं कंम है बता दोना कोई कम भी आ हुझे कम मत्यट्धा इनल्हसा रुक्मनी देवी के पोते नरेश राना ने बताया कि 18 माई को दादी की तबियत खराब हो गई थी और उन्हें एक क्लिनिक में चेक करवाया गया लेकिन आराम नहीं आया उसके बाद उन्हें 20 माई को सिविल अस्पिताल ज्वालमुखी ले जाया गया जहां उन्हें आया और कुछ ही दिनों में वे काफी ठीक हो गई उन्होंने बताया कि अब दादी बिल्कुल स्वस्थ हैं और अपनी दिन्चर्या का कार्य स्वायम कर रही हैं हम इनको 20 में को जो की गौवर्मेंट हॉस्पिटल जॉलम की में हम इनको द्वारा से 11 विजे मॉर्निंग में इनको लेके गए हमने इनको एडमिट करवाया इनका ऑक्सिजन लेवल जो है बिल्कुल डाउन हो गया था बीपी लेवल भी डाउन होने के कारे इनको डॉक्ट पॉस्टिव पाएगे तो उसमें डॉक्टर के मुताबिक डॉक्टर जो बोल रहे थे कि इनको धरमशाला में शिफ्ट कर दें या इनको वहां पर भेज दें किसी और हॉस्पिटल में पर मैं मैंने और मेरे मदर ने मना कर दिया कि हम इनका जो देख बाल है वो अपने घर म मैं रिखिया गया मैं मैंने इनका पूरा ध्यान रखा इनको प्रॉपर व्याया हूं को रोना की गाइडलैंड्स के अनुसार इनका पूरी सेवा करते रहे हम और अब ये बिलकुल पूरन रूप से स्वस्थ हैं और इसके कारण 90 साल की एज के मैं होने के कारण ये करोना जो है औरों के लिए भी सीख है इन्होंने करोना को मात दे दी है सिरी चैनल के लिए जौला मुखी से पंकज शर्मा की रिपोर्ट